धौलपुर में अपनी मांगे पूरी नहीं होने से सरकार के खिलाफ पटवारियों में आक्रोश है। इसके बावजूद पटवारी आम जनता की सहायता के लिए कोरोना काल में लगातार अपने अपने क्षेत्रों में जनता का सहयोग कर रहे हैं। राजस्थान पटवार संघ के बैनर तले प्रदेश के हजारों पटवारी पिछले सत्रह महीनों से अपनी मांगों को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं। राजस्थान पटवार संघ धौलपुर के जिलाध्यक्ष रामनिवास ने बताया कि 15 फरवरी से जयपुर के शहीद स्मारक पर लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा था, लेकिन सरकार की ओर से कोरोना गाइडलाइन जारी करने और लॉकडाउन आदेश के बाद राजस्थान पटवार संघ ने शहीद स्मारक पर चल रहे धरना प्रदर्शन को स्थगित कर दिया। 15 जनवरी से राजस्थान पटवार संघ के अतिरिक्त पटवार मंडलों का कार्य बहिष्कार जारी करने का निर्णय लिया, लेकिन इन अतिरिक्त पटवार मंडलों में आज भी पटवारियों की ओर से कोरोना संबंधित कार्य लगातार किए जा रहे हैं। रामनिवास ने बताया कि पिछले साल लॉकडाउन से लेकर अब तक पटवारी लगातार सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए काम कर रहे हैं। पिछले साल मजदूरों के पलायन को रोकने और उनके उन्हें घर तक पहुंचाने का कठिन काम भी पटवारियों ने बखूबी किया था, जिसे प्रशासनिक अधिकारियों ने भी सराहा था। कोरोना काल में कई पटवारी कोरोना संक्रमित हुए, इनमें से कुछ पटवारी रिकवर भी हो चुके हैं, कुछ अब भी कोरोना से जंग लड़ रहे हैं। इसके बावजूद भी जिले के सभी पटवारी सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कोरोना वॉरियर्स के रूप में काम कर रहे हैं। एसपी ने चंबल तटवर्ती गांवों के लोगों से किया संवाद, बेहतर कैरियर के लिए युवाओं को दिए टिप्स। धौलपुर जिले के राजाखेड़ा कस्बे में जिला पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत ने दौरा किया। एसपी शेखावत ने मणिया, दिहौली और राजाखेड़ा क्षेत्र का दौरा कर कोरोना गाइडलाइन की पालना के लिए तैनात पुलिस व्यवस्थाओं का जायजा लेकर अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। एसपी केसर सिंह शेखावत ने राजाखेड़ा के चंबल तटवर्ती गांव गढ़ी जाफर में निर्माणाधीन पुलिस चौकी का भी जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने गांव के लोगों से संवाद कर उनकी समस्याओं को जाना। एसपी ने गांव के बच्चों और युवाओं से संवाद कर उन्हें बेहतर कैरियर के लिए जरूरी टिप्स भी दिए। सरमथुरा में कोरोना महामारी से निपटने में शिक्षकों ने यूं तो फ्रंट लाइन वर्कर की भूमिका निभाते हुए विभिन्न मोर्चों पर प्रशासन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कार्य किया है। इसके साथ ही आर्थिक सहयोग भी कर रहे हैं। इसी कड़ी में बरौली गांव के समाजसेवी और व्याख्याता जगदीश पहाड़िया ने सरमथुरा अस्पताल के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गोरेलाल मीणा को एक स्ट्रेचर और दो ऑक्सीजन स्टैंड ट्रॉली समर्पित किए। इस दौरान जगदीश पहाड़िया ने संबोधित करते हुए कहा कि मेरे पूर्व छात्र जो हॉस्पिटल में नर्सिंग स्टाफ के रूप में सेवाएं दे रहे हैं, उन्होंने मुझे इन उपकरणों की आवश्यकता से अवगत कराया। मैंने तुरंत इस कार्य के लिए सहमति दी तथा मुझे इस नेक कार्य करने हेतु सौभाग्य प्रदान किया। इस मौके पर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गोरेलाल मीणा ने कहा कि कोरोना महामारी से निपटने में शिक्षकों ने अपनी ड्यूटी ईमानदारी के साथ की है और साथ में ही अपनी सामाजिक जिम्मेदारी निभा रहे हैं। उन्होंने व्याख्याता जगदीश पहाड़िया का मेडिकल उपकरण उपलब्ध कराने पर अस्पताल प्रशासन की ओर से धन्यवाद दिया।
नगर पालिका ने बाड़ी के चहेते रोहित वर्मा के साथ आमजन को वितरित किए मास्क और साथ ही लोगों को गाइडलाइन का पालन करने की समझाइश करते हुए दो गज की दूरी के साथ मास्क है जरूरी का पाठ पढ़ाया। मास्क वितरण कार्यक्रम में नगर पालिका के कार्मिक वीरेंद्र कुमार विधौलिया, रोहित वर्मा के साथ गोविंद यादव ने अपने कर्तव्य का पालन करते हुए उच्च अधिकारियों द्वारा दिए गए निर्देशों की पालना में न्यायालय परिसर में उपस्थित जन को मास्क वितरण कर कोरोना की दूसरी लहर के प्रकोप से बचाव के बारे में जानकारी दी गई। धौलपुर में नेहरू युवा केंद्र के द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस पर ऑनलाइन वेबिनार का आयोजन किया गया, जिसमें नेहरू युवा केंद्र के युवा मंडल हाउसिंग बोर्ड के अध्यक्ष सारांश अग्रवाल ने बताया कि हम सभी को ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन वाले वृक्ष लगाने चाहिए और हमें वृक्ष लगाने के बाद उसकी देखभाल करनी चाहिए। जैसे एक बच्चे की देखभाल करते हैं, उसी तरह हमें एक वृक्ष की भी देखभाल करनी चाहिए। इस मीटिंग को करने का उद्देश्य यह है कि लोगों को विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में जानकारी देना और उनको वृक्ष के महत्व बताना। इस मीटिंग का आयोजन कोरोना की गाइडलाइन को ध्यान में रखकर किया गया और अजय कुमार ने बताया कि वृक्ष हमारे जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जब तक वृक्ष है तब तक हमारा जीवन है। इस मौके पर हाउसिंग बोर्ड युवा मंडल अध्यक्ष सारांश अग्रवाल, अदिति, नरेंद्र कुमार, अजय कुमार, गजेंद्र सिंह डागुर और नेहरू युवा केंद्र के काफी संख्या में कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। आज पर्यावरण दिवस के अवसर पर युवाओं ने भीषण गर्मी को देखते हुए पक्षियों के परिंदे और पर्यावरण दिवस के अवसर पर पेड़ लगाए, जिसमें उपस्थित नितिन ओझा, शनि ओझा, छोटू जाट, मन्नू जाट, कुंवर संगम जाट आदि उपस्थित रहे। धौलपुर में समाज में हर इंसान के सोचने, समझने और उस पर गंभीरता के साथ कार्य करने का नजरिया अपना अपना होता है। कुछ सोच सकारात्मक और आने वाले कल को सुखमय करने के लिए होती है, तो कई जाने अनजाने में अपने ही जीवन के साथ अनजान बन खिलवाड़ करते देखे जा सकते हैं। कोरोना की आपदा ने हालांकि सकारात्मक सोच के प्रति लापरवाह रहने वालों को भी अब सोचने को विवश तो किया ही है। स्वयं इंसान ने प्रकृति के प्राकृतिक स्रोतों एवं संसाधनों के साथ खिलवाड़ कर मानव जीवन के अस्तित्व को ही संकट में डाल दिया, लेकिन अब उसे अपनी लापरवाही का एहसास भी होने लगा है। गत वर्ष कोरोना आपदा की शुरुआत में मजदूरों और गरीबों के लिए एक्सप्रेस क्लब संस्था के माध्यम से स्वयं की ओर से लगभग तीन माह तक 150 परिवारों को राशन किट, मास्क एवं सैनिटाइजर आदि उपलब्ध कराकर उन्होंने मददगार भी बने थे।
कि हमारे एक्सप्रेस क्लब के वरिष्ठ पदाधिकारी कमलजीत सिंह ने आज हमारे ग्रुप की तरफ से ये संकल्प लिया है कि उन्होंने इक्यावन सौ पेड़ वो पूरे ज़िले के अंदर जहाँ भी क्लब की तरफ से उन्हें उपलब्धता होगी वह लगाएंगे और न केवल वो लगवाएंगे बल्कि उनका संरक्षण भी करेंगे, जिससे कि पेड़ पौधे बचे और ये प्राकृतिक पर्यावरण के प्रति जो कटाई और वृक्षों की कटाई की वजह से आज जो माहौल बना है, इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस कोरोना महामारी के दौरान हमें जिस ऑक्सीजन के लिए तड़पना पड़ा, काश हम अपनी प्रकृति को सही रखें तो आने वाला कल और आने वाला दिन हम अपने बच्चों के लिए सुरक्षित कर सकेंगे।
धौलपुर जिले की वरिष्ठ भाजपा नेत्री पल्लवी गर्ग गोस्वामी को भाजपा महिला मोर्चा का धौलपुर जिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। भाजपा जिला अध्यक्ष श्रवण कुमार वर्मा की अभिशंसा तथा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया के निर्देशन पर भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अलका मूंदड़ा ने उन्हें यह नई ज़िम्मेदारी दी है। शिक्षा और समाज सेवा से जुड़ी करीब 35 वर्षीय भाजपा नेत्री पल्लवी गर्ग गोस्वामी ने हाल में संपन्न हुए धौलपुर नगर परिषद के चुनाव में पार्टी के पक्ष में प्रभावी रूप से प्रचार किया था। गोस्वामी के भाजपा महिला मोर्चा के जिला अध्यक्ष नियुक्त होने पर पार्टी में हर्ष का माहौल है तथा भाजपा नेताओं ने उन्हें शुभकामनाएँ दी।
Preview, preview, preview.
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।